उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने देहरादून में कैबिनेट की बैठक ली, जिसमें तीन प्रस्तावों पर चर्चा की गई है और इन तीन प्रस्तावों को कहा जा रहा है कि उन्हें मंजूरी भी दे दी गई। तो बता दें कि जिन तीन प्रस्तावों को मंजूरी मिली है वो है प्रदेश में जमीनों के सर्किल रेट में बदलाव किया गया है, रिवर ट्रेनिंग के संबंध में सरकार ने नीति में बदलाव किया, तो वहीं खनन के क्षेत्र में पट्टा धारक को लेकर भी बड़ा फैसला किया गया है। तो सूबे के लोगों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने वो तीन बड़े बदलाव किए हैं। इसी के साथ ही मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने अगले महीने की 3 से 5 फरवरी के बीच होने वाली जापान यात्रा के बारे में भी कैबिनेट को अवगत कराया है। प्रस्तावित जापान यात्रा को राज्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इस यात्रा के दौरान कई अहम फैसलों पर हस्ताक्षर होने की भी उम्मीद जताई जा रही है।
आज टोटल चार प्रस्ताव मंत्रिमंडल में आए हैं। एक जो सर्किल रेट से संबंधित था राज्य में, उसको अनुमोदित किया है और उस सर्किल रेट के आधार पर हम लोगों ने ये तय किया है कि जो विसंगति थी उन विसंगतियों को हमने दूर करने को संबंधित जिलाधिकारियों को कहा है कि जो विसंगति थी उन विसंगतियों को दूर, सपोज करो सड़क के दाईं ओर और बाईं ओर में एक विसंगति है, रेटों में अंतर है, आप उसको दूर करिए और उसको दो बार तीन बार करके उसको पूरा करिए। दूसरा, जिलों में फ्लैट मैंने बताया जीरो से पाँच परसेंट हमने और पाँच से दस, छः से दस और ग्यारह से पंद्रह, सामान्यतः इस तीन श्रेणियों में हमने कुछ बढ़ाया है। दो खनन से संबंधित है, एक तो पट्टा धारकों का आया है कि जो पट्टा धारक थे किसी कारण से वो आ, उनका समय अवधि किसी कारण से बाधित हो गई थी और वो गलती या मैंने कहूँगा माननीय न्यायालय में या अन्य प्रकार से थी, तो उसको वो समय हम बढ़ा के देंगे। जो रिवर ट्रेनिंग का समय दो महीने होता था उसको चार महीने किया है। इसमें जलाशय और जो हमारी नद, वो है नहरें, उनकी सिल्ट इत्यादि का काम भी जोड़ा गया है। बाकी सब वही रहेंगे। एसडीएम की अध्यक्षता में कमेटी बनेगी, उसमें फिर बोली होगी, जो इसमें भी नहीं आएगा उसको विभागीय स्तर पर कराने का प्राविधान किया गया है। एक माननीय मुख्यमंत्री जी की जापान प्रस्तावित यात्रा है, उसके संबंध में अवगत कराया।